हेलो मेरे एग्जाम वॉरियर्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छी हो गई है, पूरा एसएसटी खत्म हो गया है। अब क्या बात है, एसएसटी लिखना कैसे है वो भी मैं बता चुकी हूँ। लेकिन एक क्वेश्चन Paper जैसे आता ही बहुत सारी चीज़ें आ जाती है कि भाई ये क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें, कोई तीन घंटे में क्या चीज़ें करे क्या नहीं करे, ये सब डाउट आता है, है ना। तो चलो उसी को आज देख लेते हैं कि एग्जाम हॉल में घुसे, अभी तक एग्जाम हॉल के पहले हम लोग घर में बैठे क्या तैयारी करना था ये देख लिए। अब एग्जाम हॉल में, क्योंकि एटलीस्ट हमारी युद्ध, हमारी युद्ध कहाँ है, एग्जाम हॉल में, है ना। हम तो अपने एग्जाम वॉरियर्स हैं, है ना, और मैं तो आपकी सहभागी हूँ उसी एग्जाम में, है ना। बट मैंने आपको अब पूरी रणनीति बता दी, कैसे तैयारी करना है ये भी बता दिया, हर चीज़ बता दी। लेकिन अब युद्ध के दिन मैदान में क्या करना है उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। चलो सत्रह मार्च को कब होने वाला भाई हमारा पेपर एसएसटी का, सत्रह मार्च को। तो कैसे लिखे, क्या लिखे कि हमें एक्स्ट्रा मार्क्स मिले, या कैसे अच्छा Answer लिखे, ठीक है। Answer कोई अच्छा नहीं होता, आप जो चीज़ें को पूछ रहे हैं उतना ही लिख दो, वही अच्छा Answer है, ठीक है। चलो क्वेश्चन Paper कैसे आएगा आपको, कितने तीन घंटे का पेपर होगा, कितने अंक होंगे, पचहत्तर अंक होंगे, ठीक है। टोटल कितने, अट्ठारह प्रश्न होंगे, है ना। ये चीज़ें आपको पता है। पहले पेपर में पहला क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ प्रश्न है जिसमें अ ब स खंड होता है। पेपर मिलते ही हड़बड़ाना नहीं है, पहले पूरे पेपर को पढ़ना, जैसे मैं बता रही हूँ, ठीक है। पेपर मिला, पहले देख लो भैया एक से अट्ठारह तक क्वेश्चन है कि नहीं, ठीक है। अब एक एक क्वेश्चन को एक एक पहले जो दिए हुए हैं निर्देश उसको पढ़ लो। दो से छः तक मतलब क्या, चार क्वेश्चन दो मार्क्स के, जिसमें प्रत्येक में दो दो अंक होंगे। सात से दस तक चार प्रश्न तीन तीन मार्क्स के, ठीक। ग्यारह से चौदह चार प्रश्न, पंद्रह सोलह दो प्रश्न, सत्रह अट्ठारह दो प्रश्न, ठीक। ये टोटल करके तो अट्ठारह प्रश्न होंगे, ठीक है। तो इन चीज़ों को पढ़ लो। तीन अंक बोला है मतलब कितने शब्दों में लिखना है भाई आपको, पचास शब्दों में। चार अंक का है मतलब पचहत्तर शब्दों में, है ना। तो इस तरीके से चीज़ों को ध्यान में रखो, ठीक। ये पहले पढ़ लिया, अब आ जाओ क्वेश्चन Paper पे। क्वेश्चन को पहले पूरा पढ़ो, कुछ पेन पेंसिल कुछ लिखना शुरू नहीं करना, पूरा क्वेश्चन को पढ़ो, ठीक है। जैसे सार्वजनिक सुविधाओं का उदाहरण है, ठीक है। चावल का उत्पादन में कौन सा राज्य है, इसमें से कौन सी किसकी शुरुआत, इनमें से किसकी शुरुआत जर्मनी से हुई थी, खाद्य सुरक्षा का क्या अर्थ है, सूचना का अधिकार के लिए आंदोलन की शुरुआत किस राज्य से हुई, सही जोड़ी मिलाओ, ठीक है मिला लेंगे, खाली स्थान है, ठीक है मिला लेंगे। दो मार्क्स के क्वेश्चन, भारत में अधिक वर्षों वर्षा वाले प्रदेशों में कौन सी मिट्टी पाई जाती है, ऐसे करके पूरे क्वेश्चन Paper को अट्ठारह तक आ जाओ, ठीक, अट्ठारह तक आ गए। अब वापस चलो, फिर आ जाओ प्रश्न में, ठीक। अब क्वेश्चन शुरू करो। सार्वजनिक सुविधाओं का उदाहरण है, सरकार द्वारा अस्पताल खोलना, सरकार द्वारा आंगनबाड़ी केंद्र खोलना, सरकार द्वारा स्कूल खोलना, उपरोक्त सभी लगा दो। चावल के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम है, पश्चिम बंगाल लगा दो। इनमें से किसकी शुरुआत जर्मनी से हुई थी? किसकी हुई थी जर्मनी से भाई? फांसीवाद की। तो इस तरीके से क्या है, पहले टिक करो, इसकी जोड़ी मिलाओ, खालिस्तान को लिख लो, ठीक। उसके बाद आ जाओ क्वेश्चन को। अच्छा, भारत में अधिक वर्षा वाले प्रदेश कौन सी मिट्टी पाई जाती है? मुझे पता है। लेनिन का जन्म संविधान क्या था? ठीक है। दो धात्विक खनिजों के नाम अभी नहीं मिल रहा है, सर्कल कर दो। फांसीवाद से क्या अभिप्राय है? ठीक है, आता है। अनाज की कमी समस्या कौन कौन से दूर? ठीक है। कौन कौन से आंकड़े प्राप्त किए जाते हैं? आंकड़े, ठीक है, आता है, आता है, ये नहीं आता है, आता है, आता है। वर्साई की संधि, अच्छा मुझे थोड़ा सा याद करना पड़ेगा, इसको गोला कर लेता हूँ। फिर ये आ रहा है, ये आ रहा है, ये आ रहा है, इन दोनों में से मैं बैंकों के पांच कार्य बनाऊंगा तो इसको ऐसे टिक कर लूँ, ठीक है। फिर ऐसे ऐसे पूरे क्वेश्चन को टिक करो कि मुझे कौन सा क्वेश्चन आ रहा है, कौन सा क्वेश्चन नहीं आ रहा है। हो गया। अब आंसर लिखने पे आ जाओ, ठीक। आंसर लिखोगे, कैसे लिखोगे भाई? उत्तर क्रमांक एक है खंड आ, ठीक। पहले का डी, उपरोक्त सही, सेकंड का जो भी होगा, थर्ड का जो भी होगा, इस तरीके से लिखो, है ना। और पेपर में जाते ही जैसे आपको आंसर शीट मिलेगा, एक मार्जिन इधर खींचना है, दूसरा मार्जिन इधर खींचना है, ठीक है। एटलीस्ट इधर दोनों पेपर में पेन, पेंसिल, रबड़ का उत्तर सब लेके जाना है, कोई भी चीज़ें। और पेंसिल का क्या है, टिक करने के लिए, लाइन खींचने के लिए यूज़ करो, ठीक। हो गया, ये लिखे। फिर आ जाओ खंड बा पे, सही जोड़ी मिलाओ है तो इधर लिखो उसका आंसर इधर, फिर इधर, फिर खाली स्थान है तो खाली स्थान के आंसर लिख दो, ठीक है। लंबा चौड़ा पूरे क्वेश्चन को लिखने की कोशिश मत करो, सिर्फ आपको लिखना है। फिर आ जाओ अगले वाले में, फिर उत्तर क्रमांक दो, फिर एक दो तीन लाइन ऐसा लिखिए। अगले क्वेश्चन में आने से पहले एक ऐसा लंबा लाइन बना दो, फिर लिखो उत्तर क्रमांक तीन, ठीक। ऐसे करो तो पता चलना चाहिए कि भाई उत्तर क्रमांक दो यहाँ पे खत्म हो गया, अब उत्तर क्रमांक तीन आ रहा है। ऐसे बनाओ और एक एक चीजों को पढ़ो। जैसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, नगरीय अधिवासों की उत्पत्ति को प्रभावित करने वाले कारकों का उल्लेख कीजिए, ठीक। अब ये क्वेश्चन कितने में आता है, पांच मार्क्स का, तो आपको कितने शब्दों में लिखना है भाई, देखो पांच मार्क्स से क्वेश्चन सौ शब्दों में लिखना है, मतलब आपको दस से पंद्रह लाइन लिखनी है, है ना। तो कारकों में क्या करो, हर एक चीज को लिखो, ठीक है। उसके बाद उसको क्या है, दो दो लाइन में खत्म करो, कारक ये है वो है वो, पूरी चीजें ऐसे ही खत्म करो। ऐसा नहीं कि बस लिखे पड़े हो, पैराग्राफ नहीं लिखना है, बुलेट पॉइंट में लिखना है। दो मार्क्स तीन मार्क्स में जितना कोशिश करो बुलेट पॉइंट में, किसी के परिभाषा दिया, हर चीज इस तरीके से लिखोगे क्वेश्चन बहुत अच्छे हो गए, सामने वाले को चेक करने में मजा आएगा। आप लोग बोलते हैं ना कि कैसे लिखे कि अधिकतम अंक मिले, आंसर कुछ भी नहीं होता है। आंसर जो आपने पढ़ा है, जो बुक में बोला गया है, जो क्वेश्चन पूछ रहा है वही चीज़ें होती है, है ना। पता चला आपको कारण पूछ रहा है, आप उसकी परिभाषा लिख दे रहे हो, आपको अंतर पूछ रहा है, आप कुछ और बता रहे हो, नहीं, जो पूछा है वही। अंतर आया है तो भैया ऐसा डब्बा बना के एक साइड ये, फिर उसका एक दो तीन ऐसे लिखो, है ना, तब कहीं जाके अच्छा दिखता है। पता चला खचर पचर खचर पचर ऐसे पैराग्राफ में लिख रहे हो, नहीं, पैराग्राफ जितना हो सके अवॉइड करो, जितना हो सके तथ्यों को एक एक पॉइंट में डालो, one two three bullet point में डालो, तभी अच्छे आंसर्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा पचहत्तर मार्क्स के लिए, ठीक है। और जो क्वेश्चन नहीं आ रहे फिर उसको अंत में बनाओ, ठीक है। जैसे ये किया हमने, गोला किया है वर्साय की संधि, फिर उसको याद करो, अच्छा पेंसिल से लिखो, अच्छा ऐसा ऐसा था, उसके बाद आंसर लिखो, ठीक है। हड़बड़ाना बिल्कुल नहीं है, आराम से बनाना है। लगता है कि सामाजिक विज्ञान में बहुत ज़्यादा लिखना पड़ता है, नहीं लिखना पड़ता है, जो आंसर है उतना पूछ बस लिखना पड़ता है। आप लोग तीन मार्क्स के क्वेश्चन में पूरा पेज भरोगे, कितना, पचास शब्द, पाँच से छः लाइन, सात लाइन, आप पूरा दस दस पंद्रह लाइन लिख रहे हो तो क्यों पढ़ेगा भाई, और वो क्यों पूरे नंबर देगा, क्योंकि उसने सिर्फ पूछा था तीन कारण बताओ, आप लंबा चौड़ा लिख रहे हो, तीन कारण मतलब तीन कारण, आगे पीछे खत्म करो ना, ये ऐसे ही आंसर लिखते हैं, ठीक है। तो इतनी चीज़ें करनी तैयारी, ज़्यादा नहीं डर डरना है। तीन घंटे में एक एक सेक्शन को लेकर चलो, पहले इतने में, फिर दूसरा, फिर तीसरा, ऐसे करोगे पूरी चीज़ें बहुत अच्छी तैयार होगी। लगता है पचहत्तर पचहत्तर, हंड्रेड परसेंट पचहत्तर में आएगा। ऐसे आंसर लिख के देखो, दो मार्क्स से क्वेश्चन है, दो मार्क्स में पूरी चीज़ें बस लिखो, तीन लाइन में लिखो ना, क्यों ज़्यादा लिखना है। अच्छी बात है, उसने तो बोला ही तीन लाइन में खत्म, तीस शब्दों में, आपके पचास साठ शब्दों, ऐसे लिखोगे तब आंसर बहुत अच्छे से होंगे मेरे बच्चों, ठीक है। तो ज़्यादा डरना नहीं है, सामाजिक विज्ञान का सत्रह मार्क्स का पेपर है, बहुत टाइम है, आप अपने एक एक पेपर को देते जाओ, अच्छे से तैयारी करो। कुछ भी लगता है तो हमसे आप फ़ोन करके बात कर सकते हो, किसी भी तरीके से स्ट्रेस है तो बात कर सकते हो, बिल्कुल नहीं डरना। आप अभी दसवीं पास करने के बाद ग्यारहवीं, तो ग्यारहवीं में हम आपको जो भी सब्जेक्ट लोगे वो भी पढ़ाएंगे, आपको हमारे साथ इस तरह बने रहना है, ठीक है। तो Abhipsa का अब क्या है मेन उद्देश्य, आपको आपके मंजिल तक पहुंचाना है, मेरिट में लाना है, ग्यारहवीं में जो भी सब्जेक्ट लोगे उसको आगे लेके जाएंगे, हर तरीके से Abhipsa आपके साथ है। तो आप हमसे Abhipsa ऐप के द्वारा जुड़ सकते हो। वहाँ अगर आप दसवीं में हो, ग्यारहवीं की क्लासेस हम तैयार कर रहे हैं, ताकि आप घर बैठे ही शुरू से ग्यारहवीं की तैयारी कर सको। जो भी सब्जेक्ट, जो भी अगर सब्जेक्ट लेने में कंफ्यूजन है आप मेरे से बात कर सकते हो, मैं आपकी काउंसलिंग करूंगी, जो भी चीज़ें आपको परेशानी है मैं सब कुछ सॉल्व करूंगी। बट मेरा उद्देश्य यही है कि हमारा पूरी टीम का उद्देश्य है कि छत्तीसगढ़ के बच्चों को एक उनकी मंजिल तक लेके जाना। तो बच्चों बिल्कुल नहीं घबराना, सब कुछ बहुत अच्छा होगा, आपके एग्जाम बहुत अच्छे जाएंगे। बस एग्जाम दे के आओ, हम भी जब तक आपका एग्जाम है तब तक आपके साथ पूरे रहेंगे, और आपके पूरी जब तक आपको मंजिल नहीं मिलती तब तक Abhipsa आपके साथ है। तो बच्चों बेस्ट ऑफ लक, बिल्कुल नहीं डरना है, बहुत अच्छे से तैयारी करते रहना है, ठीक है। और अब लिखने की प्रैक्टिस अब करो, लेकिन अब रिवाइज करो और चीज़ों को ध्यान से पढ़ना शुरू करो, ठीक है बच्चों। बेस्ट ऑफ लक, आपके एग्जाम बहुत अच्छे जाएं।